Assalamu alaikum viewers. I am Saika Israel and you are watching SCIENCESLEARNING. Today we will discuss about organic compounds. आज हम Organic compound के बारे में पढ़ेंगे कि Organic compound क्या है। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सकें। और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे बेनिफिट हासिल कर सकें। और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। सो व्यूअर्स, अब हम अपने लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम Organic compound का ओरिजिन देखेंगे, उसके बाद हम इसकी definition देखेंगे। Definition में इसकी दो टाइप की definition है, एक ओल्ड है और एक न्यू है। और ओल्ड definition में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टर्म जो कि वाइटल फोर्स थ्योरी है उसके बारे में भी पढ़ेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि Organic compound की ओल्ड definition मॉडर्न definition में कैसे कन्वर्ट हुई और कौन सा वो साइंटिस्ट है जिसने सबसे पहले Organic compound को लेबॉर्ट्री में inorganic compound से प्रिपेयर किया। और फिर हम देखेंगे कि Organic compound के हमारे डेली लाइफ में इसके यूजेस क्या हैं और कौन सा सबसे पहला Organic compound inorganic compound से प्रिपेयर हुआ। सबसे पहले हम देखते हैं कि Organic compound का ओरिजिन क्या है। Over 2000 years ago, compound were classified according to their properties and origin. Compound को 200 साल पहले उनकी प्रॉपर्टीज़ और ओरिजिन पर पे क्लासीफाई और डिफाइन किया जाता था। यही ओरिजिन बना Organic compound का। और Organic compound को कुछ इस तरह से डिफाइन किया गया कि those compound which are obtained from living organisms are called organic compound. वो compound जो हमें लिविंग ऑर्गेनिज्म से मिलते हैं उनको हम Organic compound कहते हैं। इस definition के, के ज़रिए ये कहा जाता था कि जो चीज़ Organic compound को तैयार करने में इन्वॉल्व होती है वो वाइटल फोर्स थ्योरी है जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होती है। और इसी वाइटल फोर्स थ्योरी की वजह से हम Organic compound को प्रिपेयर करते हैं और इन्हें सिंपल यानी कि हम लेबॉर्ट्री में प्रिपेयर नहीं कर सकते, inorganic compound से प्रिपेयर नहीं कर सकते। ये कहा गया था वाइटल फोर्स थ्योरी के बारे में।
बट एक जर्मन साइंटिस्ट जो इस बात से एग्री नहीं कर रहा था कि हम Organic compound को सिंपली लेबॉर्ट्री में Inorganic compound से तैयार नहीं कर सकते। उसका कहना था कि हम Organic compound को Inorganic compound से सिंपली लेबॉर्ट्री में तैयार कर सकते हैं। वो साइंटिस्ट फ्रेडरिक Wohler था, जिसको हम अपनी ज़बान में ज़्यादातर F Wohler भी कहते हैं। उसी साइंटिस्ट जिसका नाम फ्रेडरिक Wohler था, उसने सबसे पहले Organic compound को Inorganic compound से तैयार किया। 1828 में उसने सबसे पहला Organic compound Inorganic compound से तैयार किया। जो सबसे पहला Organic compound Inorganic compound से बना वो urea था। Urea को ammonium cyanate से तैयार किया, ammonium cyanate जो कि एक Inorganic compound था। उसने इसे सिंपली लेबॉर्ट्री में तैयार किया। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि F Wohler के काम से पहले कोई भी Organic compound को सिंपली Inorganic compound से प्रिपेयर करने के लिए तैयार नहीं था। सब मानते थे कि वाइटल फोर्स लिविंग ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होती है, वही इन्वॉल्व होती है Organic compound की सिंथेसिस में। लेकिन F Wohler उसने डिसप्रूव कर दिया कि Organic compound को हम Inorganic compound से तैयार कर सकते हैं। ये F Wohler के काम के बाद बहुत से साइंटिस्ट ने Organic compound को सिंपली Inorganic compound से प्रिपेयर करना शुरू कर दिया और अब millions and millions of organic compound synthesize हो चुके हैं। ये तमाम काम F Wohler की वजह से है, who opened a new way of science by disproving vital force theory. Viewers, modern definition of organic compound देखते हैं। The branch of chemistry which deals with the study of compounds of ca- carbon and hydrogen and their derivatives is called organic chemistry. वो chemistry की वो ब्रांच जिसमें हम कार्बन, हाइड्रोजन और उनके डेरिवेटिव्स की स्टडी करते हैं, वो Organic chemistry कहलाती है। व्यूअर्स, ये थी Organic compound की मॉडर्न definition. व्यूअर्स, कुछ ऐसे compound भी हैं जिनमें कार्बन और हाइड्रोजन तो प्रेजेंट हैं, लेकिन उन्हें कार्बन Organic compound में शामिल नहीं किया जाता। उनमें ज़्यादातर कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, कार्बाइड्स हो गए, एटसेट्रा। सो व्यूअर्स, अब हम देखते हैं कि Organic chemistry यानी कि Organic compound के इम्पोर्टेंस क्या है।
Organic compound और Organic chemistry ये हमारी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। ऑलमोस्ट ऑल केमिकल रिएक्शन जो कि एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स में होते हैं वो Organic होते हैं नेचर में, और वो इन्वॉल्व करते हैं Organic मालिक्यूल्स को, जैसे कि एंजाइम हो गए, कार्बोहाइड्रेट हो गए, प्रोटीन हो गए, लिपिड्स, न्यूक्लिक एसिड एट्सेट्रा। हमारी जो फूड होती है इसमें भी Organic compound इन्वॉल्व होते हैं, इनको बनाने में Organic compound इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि प्रोटीन हो गए, कार्बोहाइड्रेट्स हो गए, फैट्स हो गए। सबसे इम्पॉर्टेंट और मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो यूज़ है Organic compound का वो मेडिसन और क्लाथिंग है, यानी कि हम इनको मेडिसन और क्लाथिंग में यूज़ करते हैं। Organic compound को plastic, synthetic rubber, medicines, textile, fertilizers, pesticides, detergents में भी यूज़ किया जाता है। और एक इसका एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट यूज़ ये है कि इसको हम कॉस्मेटिक्स में यूज़ करते हैं और कॉस्मेटिक्स का हमारी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। सो व्यूअर्स, ये था आज का हमारा लेक्चर जो कि Organic compounds के बारे में था। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरी आने वाली नेक्स्ट वीडियो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होंगी।